Hello friends, कैसे हैं आप सभी लोग? I hope आप सभी लोग ठीक होंगे। आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि आप एक साथ कितने Paper का Exam दे सकते हैं, या फिर आप एक साथ फर्स्ट ईयर और सेकंड ईयर या फिर एक साथ फर्स्ट Semester और सेकंड Semester का Exam दे सकते हैं या नहीं दे सकते हैं। तो दोस्तों आइए बिना देरी करते हुए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो बहुत सारे Students क्वेश्चन करते हैं कि अगर हमारा Paper रह जाता है तो हम एक साथ क्या दोनों ईयर या दोनों Semester का Exam दे सकते हैं? तो इसका आंसर है यस, आप दोनों तो आप एक साथ दोनों ईयर और दोनों Semester का Exam दे सकते हैं, पर इसके लिए कुछ कंडीशन है। अब कंडीशन क्या है, जैसे कि मान लीजिए एक एग्जाम्पल के साथ समझते हैं। जैसे कि कोई एक स्टूडेंट है जिसने जुलाई 2022 में एडमिशन लिया, तो अब जुलाई 2022 में उसने एडमिशन लिया, तो अब उसके जो Exam है फर्स्ट ईयर के वो June 2023 में होने हैं। अब June 2023 में उसके Exam होने पर June 2023 में उसने अपने Exam नहीं दिए, तो ऐसे में उसके पास एक और ऑप्शन रहता है कि वो दिसंबर 2023 में Exam दे सकता है, पर वो दिसंबर 2023 के भी Exam स्किप कर देता है। तो ऐसे में अब वो June 2024 में अपने फर्स्ट ईयर और सेकंड ईयर दोनों ईयर के Exam एक साथ दे सकता है। तो यस, वो फर्स्ट ईयर और सेकंड ईयर दोनों ईयर के Exam एक साथ दे सकता है, पर इसके लिए उसे क्या करना होगा, इसके लिए तो सबसे पहले उसका सेकंड ईयर का री रजिस्ट्रेशन टाइम से होना चाहिए। अगर आपका सेकंड ईयर का री रजिस्ट्रेशन टाइम से नहीं है तो आप एक साथ दोनों ईयर का Exam नहीं दे सकते हैं, क्योंकि आपका जो री रजिस्ट्रेशन है टाइम से कंप्लीट रहता है तो आप Exam भी टाइम से दे सकते हैं। पर आप छः महीने के गैप के बाद या एक ईयर के गैप के बाद, क्योंकि आपने जब भी एडमिशन लिया या जब भी री रजिस्ट्रेशन करवाया है उसी के अकॉर्डिंग आपका एडमिशन और सेशन चलता है। मान लीजिए June 2022 में आपने एडमिशन लिया, तो अब June 2022 के बाद जुलाई 2022, तो इसके बाद जुलाई 2023 में आपका सेकंड ईयर का री रजिस्ट्रेशन होगा। और अगर आप अभी सेकंड ईयर का री रजिस्ट्रेशन नहीं करवाएंगे तो आप सेकंड ईयर के Paper फर्स्ट ईयर के साथ नहीं दे सकते हैं, इसलिए आपका री रजिस्ट्रेशन भी टाइम से होना चाहिए। दूसरी कंडीशन ये है कि आपके जितने भी असाइनमेंट है फर्स्ट और सेकंड ईयर के, वो भी सबमिट होना ज़रूरी है। अगर आपके असाइनमेंट सबमिट नहीं है तो आप Exam नहीं दे सकते हैं। तीसरी कंडीशन ये है कि जब आप Exam देते हैं तो exam form में आपके टोटल जितने भी Paper के कॉलम होते हैं वो 16 होते हैं, यानी एक बार में सिर्फ आप 16 Paper ही दे सकते हैं। 16 से ज़्यादा वहाँ पर Paper का ऑप्शन नहीं होता है। कुछ Students का क्वेश्चन तो ये भी आता है कि क्या हम फर्स्ट सेकंड थर्ड ईयर तीनों के एक साथ लास्ट में Exam दे दे, तो ऐसा नहीं होता है, आप एक साथ Exam नहीं दे सकते हैं। First year second year third year आपके बहुत सारे Paper हो जाएंगे और आपके exam form में सिर्फ एक साथ 16 Paper देने का ऑप्शन होता है। पर एक साथ 16 Paper देने का ऑप्शन दिया गया है, पर इसमें भी आपके साथ बहुत सारी प्रॉब्लम हो सकती हैं। इसमें ये प्रॉब्लम होगी, अगर आप एक साथ फर्स्ट ईयर और सेकंड ईयर का Paper देंगे तो वहाँ पर आपके बहुत सारे Paper क्लैश हो जाएंगे, एक दिन में दो Paper हो जाएंगे, जिससे कि आपको प्रॉब्लम हो सकती है। बहुत सारे Students को ये प्रॉब्लम फेस भी करनी पड़ रही है कि उनके एक साथ एक ही दिन दो Paper हैं एक ही टाइम पर। इसलिए आप एक साथ Paper ना दें तो आपके लिए ज़्यादा बेस्ट रहेगा, क्योंकि छः छः महीने बाद तो आपको Paper देने का ऑप्शन मिलता ही है। जैसे आपने जुलाई 2022 में एडमिशन लिया, June 2023 में Exam होने थे पर आपने Exam नहीं दिए, तो आपको छः महीने बाद दिसंबर में तो Exam देने का मौका मिल ही रहा है। तो आप फिर एक साल बाद क्यों वेट कर रहे हैं? जब आपको छः महीने के बाद Paper देने का मौका मिल रहा है तो आप एक साल का वेट ना करें, आप छः महीने बाद Paper दे दें। आप थोड़े थोड़े Paper करके देंगे तो आपको प्रॉब्लम भी नहीं होगी, और एक साथ आप दोनों ईयर का Exam देंगे तो इससे प्रॉब्लम ये होगी कि आपके एक साथ इतने सारे Paper हो जाएंगे, आपकी तैयारी भी नहीं हो पाएगी और आपके Paper भी क्लैश हो जाएंगे। इसलिए आप एक साथ Paper ना दें तो आपके लिए ज़्यादा अच्छा रहेगा। आप आधे आधे Paper करके दे सकते हैं, इससे आपको प्रॉब्लम भी नहीं होगी और आपके ऊपर ज़्यादा प्रेशर भी नहीं आएगा। तो दोस्तों I hope आपको समझ आ गया होगा। बहुत सारे Students का क्वेश्चन था कि क्या हम एक साथ दो ईयर का या दो Semester का Exam दे सकते हैं। तो Exam तो आप एक साथ दोनों Semester या दोनों ईयर का दे सकते हैं, पर इसके लिए कंडीशन बस यही होती है कि जब आप exam form भरते हैं तो वहाँ पर सिर्फ 16 Paper देने का ऑप्शन होता है एक साथ, और अगर आप इतने Paper भरते हैं तो वहाँ पर आपके Exam क्लैश होने का डर रहता है और साथ के साथ इतने सारे Paper आप देने में पॉसिबल नहीं है, क्योंकि आप इतने सारे Paper नहीं दे सकते हैं, आपकी तैयारी भी नहीं हो पाएगी, जिससे आपके कम मार्क्स आएंगे और आपके असाइनमेंट भी सबमिट होने चाहिए। अगर आपका री रजिस्ट्रेशन टाइम से नहीं है तो आप एक साथ Exam नहीं दे सकते हैं। तो दोस्तो वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और channel को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। धन्यवाद।